अगर आप बोर हो रहे हैं और खुद को इंटर्टेन करना चाहते हैं तो हमारे साथ चलिए क्रेजी टैक की दुनिया में आज मैं दिखाऊंगा आपको ऐसे धमाकेदार गैजट चिन को देखके आप बहुत ही इंजॉय करेंगे और उनको जिन्गी का हिस्सा बनाने के बारे में जरूर सोचेंगे लेकिन इस से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए आएए चलते हैं आज के अमेजिंग सफर पर कैलमस 1 अल्टरा बाइक ये अल्टरा बाइक दिखने में जितनी ही सिंपल है उतनी ही आसम और फ्यूचिरिस्टिक भी है और ये बाइक इंस्पायर्ड है पैंथर की एनरटॉमी यानि एक पैंथर के अपियरंस से इस बाइक को जब आप देखेंगे तो इसका फर्स्ट इंप्रेशन होगा एक स्लीक बाइक का जो के अपनी कैटागरी की केई बाइक से बहुत ही ज्यादा सोफिस्टिकेटेड होती है इसमें आपको एक टच सक्रीन बेस्ट पैनल भी मिलेगा जो के इसके हैंडल के बिलकुल मिड में होगा जिसमें आपको सारी इंफर्मेशन मिलती रहेगी रियल टाइम में और बहुत ही प्यारे से एंडिकेटर इसकी हैंडल बार में आपको मिल जाएंगे ये बनी होती है लाइट वेट ऐलिम्यूनियम फ्रेम से और इसके साथ ही इसके फ्रांट पर मजूद होती है एक LED लाइट भी और अगर हम बात करें इसकी पावर की तो इसमें आपको 750 वाट की एक मोटर मिल जाती है राइडिंग पैटरंज यानि आपके बाइक राइड करने के तरीके के हिसाब से इसमें गेर आटोमेटिकली शिफ्ट होते रहेंगे इसकी स्पीड के हिसाब से इसके इलावा ये बलाइड स्पाट में वीकल को डिटेक्ट करके आपको अलर्ट भी कर देगी जिससे आपकी सेफटी भी कहीं ज्यादा बढ़ जाएगी तो दोस्तो ये बाइक हर तरा से ही बेतर हो जाती है अपने फीचेरिस्टिक फीचर्स की वज़ा से और अमेजिंग सी लुक की वज़ा से इस जबरदस से परड़क्ट पे आपका एक लाइक तो बनता है स्मार्ट निउस्पेपर दोस्तो निउस्पेपर तो आप सब ही पढ़ते होंगे इसे पढ़ने से हमें काफी ज्यादा नौलेज मिलता है लेकिन अब निउस्पेपर बहुत हाई टेक हो गया है अब हर रोज आपके घर में नए निउस्पेपर नहीं आएगा ये एक ही निउस्पेपर खुदी अपडेट हो जाएगा जिसमें इमेज बदलेगी, वीडियोज बदलेगी और पूरा सेट अप चेंज हो जाएगा जिसे आप रोज पढ़ सकते हैं किसी भी स्मार्ट सक्रीन की तरह अब आप इस निउस्पेपर से सारी खुबरों के बारे में जान सकते हैं और इसके साथ निउस्पढ़ना काफी ज्यादा इंटरस्टिंग हो जाता है और आप बहुत ज्यादा इंजॉई भी करते हैं इस स्मार्ट निउस्पेपर से प्रो ड्रोन आर्म फ्लाइंग रिबोट दोस्तो आज का ड्रोन्स का استعمال काफी सारे एरियास में किया जा रहा है हलाएंके इसमें सबसे ज्यादा पॉपुलर फोटोग्राफी है लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा एरियाज ऐसे भी हैं जहां पर ड्रोंज का इस्तमाल किया जा सकता है तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसा मल्टी पर्पस ड्रोंज जो कि आप के लिए डेली एजेंट की तरह काम कर सके तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके के गैजट का दारसल ये एक ऐसा ड्रोंज होता है जो लग भग 10 किलोमेटर तक के वज़न को उठा सकता है इसमें दो रोबोटिक आम्स लगी होती हैं जिससे आप कुछ भी कैरिक कर सकते हैं इसका फ्लाइं टाइम 30 मिनिट का होता है यानि आप लग बग आदे गहंटे के लिए इसे हवा में रख सकते हैं तो आने वाले वक्त में इस तरीके के रोबोट आपको जल्दी हवा में उड़ते हुए नजर आएंगे ट्रैक पॉर्ड दोस्तो सकेट बोट तो आपने बहुत से देखे होंगे अगर आप भी सकेट बोट पे राइड करना अपसान करते हैं तो ये सकेट बोट आप के लिए बिलकुल परफेक्ट है क्योंके इस सकेट बोट के सर्फिस को कर्व बनाया गया है जबके normal skateboard का surface बिल्कुल flat होता है और इसका surface काफी ज्यादा flexible भी होता है जिससे आप easily stunt कर पाएंगे इसमें आपको उपर की तरफ rubber की grips दी जाती है जिससे आप easily इस पर stable रहेंगे तो अगर आप भी skateboard की riding का मज़ा लेना चाते हैं और काफी मज़ेदा stunt करना चाते हैं तो ये skateboard ले सकते हैं आप भी अल्ड्रा लॉक यू एल 3 दोस्तो आपके घर की safety बहुत ही ज्यादा important होती है आप लोगों के लिए और इस safety के लिए हमें एक मजबूत और digital lock की जरूरत होती है ये lock आप लोग अपने घर के डूर पर लगा सकते हैं ये lock आपके mobile के Bluetooth से connect हो जाता है और साथ ही आपके smartphone की application की help से भी connect हो जाता है और इस lock को आप लोग कोट डाल के भी खोल सकते हैं और आप लोग fingerprint की help से भी इस lock को खोल सकते हैं अगर आप ये लॉक लगाते हैं अपने डोर पर तो आपका घर बहुत ज्यादा सेफ रहेगा ये लॉक डस्ट प्रूफ भी होता है और वाटर प्रूफ भी और सबसे अमेजिंग फीचर इस लॉक का ये है कि बैटरी टाइमी इसकी बहुत ज्यादा होती है आपको साल में सिर्फ एक बारी इसे चार्ज करना है और पूरे साल तक ये लॉक आपका काम करता रहेगा और आपको बार बार इसे चार्ज करने की भी दरूरत नहीं पड़ेगी अमीद है आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर ऐसा है तो वीडियो को कर दीजिये लाइक तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए गैजट्स के साथ